हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। आपको स्वागत है cricket with Shatrughan Choubey channel पे। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं Balochistan vs Northern के बीच में होने वाले फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच के बारे में। और ये मैच की बात करें तो रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम पाकिस्तान में खेला जाएंगे। और लीग की बात करें तो National T20 Cup 2021 का लीग है फ्रेंड्स यहाँ पर। और डेट एंड टाइम की बात करें तो फ्रेंड्स ये मैच भारत के टाइम के अनुसार साढ़े तीन बजे होने वाला है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको सारा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जो ग्रैंड लीग जीतने के लिए जो होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पिच रिपोर्ट, वेदर रिपोर्ट, दोनों टीम की फॉर्म, उसके बाद विनिंग चांसेस, उसके बाद प्लेयर्स की स्टार्ट्स आप देख सकते हो फ्रेंड्स कितना प्लेयर्स को मैंने कवर किया। तो उसके बाद हेड टू हेड कितने बार इन दोनों टीम के बीच हुआ, ये भी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं पर मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स कुल मिला के यहाँ पर हम तीस प्लेयर्स को कवर किए हैं स्टार्ट्स में, जिसमें हम लोग को ग्यारह प्लेयर्स आसान से मिलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स वो देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स पिच की बात करो तो पिच बैलेंस्ड है, यहाँ पर कोई बारिश होने की चांसेस नहीं है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 140 से 160 रन तक बन सकता है। और यहाँ पर टीम बैटिंग फर्स्ट हुई, यहाँ पर जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी वो 20% जीतने की चांसेस है। और यहाँ पर बॉलिंग करने वाले पहले टीम यहाँ पर 80% जीतने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर टॉस बहुत मैटर होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर अगर दोनों टीम की फॉर्म की देखा जाए तो यहाँ पर बलोचिस्तान यहाँ पर चार मैच लास्ट कंटिन्यू हार गए, लास्ट चार मैच और एक मैच जीते हैं। और यहाँ पर नॉर्थन की बात करें तो लास्ट मैच हार गए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो मैच जीते हैं, फिर हार गए, फिर एक मैच जीते हैं। तो इसका मतलब नॉर्थन ने तीन मैच जीता और यहाँ पर दो मैच लॉस हुआ। उसके बाद यहाँ पर विनिंग चांसेस की बात करें तो यहाँ पर नॉर्थन की सिक्सटी परसेंटेज है और बलोचिस्तान की फोर्टी परसेंटेज। अब आगे फ्रेंड्स प्लेयर्स की स्टार्ट, तो पहला प्लेयर है बलोचिस्तान का इमाम उल हक। आपको पता है फ्रेंड्स इनकी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर नहीं, टी ट्वेंटी का करियर है। सत्तर मैच में सिक्सटी सेवन इनिंग्स में नाइनटीन हंड्रेड एटी टू रन बनाए और thirty three point five nine इनकी एवरेज है। तो फ्रेंड्स बहुत एक्सपीरियंसड प्लेयर है, इनको जरूर आप टीम में लेना। तो उसके बाद बिस्मिल्लाह खान की बात करें तो विकेट कीपर है, 57 मैच 56 इनिंग्स में यहाँ पर एक हज़ार चौहत्तर रन बनाए, 21.91 इनकी एवरेज है। उसके बाद अब्दुल वाहिद बंगलज़ई की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर बैट्समैन है, चार मैच में चार इनिंग्स में चौवालीस रन बनाए, ग्यारह की एवरेज है। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को मैं नहीं ले रहा हूँ। उसके बाद अकबर you are Rahman की बात करें तो बैट्समैन है, पचपन मैच में सैंतालीस इनिंग्स में सात सौ उन्नीस रन बनाए, नाइनटीन पॉइंट फोर थ्री इनकी एवरेज है। और गेंदबाजी में फ्रेंड्स पचपन मैच में सत्ताईस इनिंग्स में सत्रह विकेट लिए और सेवन पॉइंट सिक्स एट इनकी इकॉनमी है। तो फ्रेंड्स ये पार्ट टाइम बॉलर है, बैटिंग में देखा जाए तो एवरेज इनकी भी खास नहीं है, तो थोड़ा चाहे तो आप इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो अवॉइड कीजिए। उसके बाद आगे फ्रेंड्स यहाँ पर अकीब जावेद बॉलर हैं, पच्चीस मैच में चौबीस इनिंग्स में सत्ताईस विकेट लें और एट पॉइंट जीरो फाइव इनकी इकॉनमी है। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। उसके बाद अहमद भट्ट है फ्रेंड्स ऑलराउंडर, पचपन मैच में बावन इनिंग्स में पंद्रह सौ इक्यावन रन बनाए, twenty two point four seven इनकी एवरेज है। और यहाँ पर पैंतीस इनिंग्स में सिक्सटी एट विकेट्स लिए हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर एट पॉइंट सेवन फाइव इनकी इकॉनमी। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को मैं हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में रखने वाला हूँ। उसके बाद आयाज तस्वर की बात करें तो बैट्समैन है फ्रेंड्स, यहाँ पर बीस मैच में पंद्रह इनिंग्स में बैटिंग किया, दो सौ इकतीस रन बनाए, नाइनटीन पॉइंट टू फाइव इनकी एवरेज है। उसके बाद यहाँ पर एक और बॉलर है फ्रेंड्स, गोहार फाइव बॉलर हैं, बीस मैच में बीस इनिंग्स में पाँच सौ इकतालीस रन बनाए, forty five point zero eight इनकी एवरेज है। और यहाँ पर देखा जाए तो 20 मैच में 13 इनिंग्स में 12 विकेट लें, 8.68 इनकी इकॉनमी है। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को भी मैं नहीं ले रहा हूँ। उसके बाद हरीश सोहेल, आपको पता है फ्रेंड्स पाकिस्तान टीम के लिए यहाँ पर मेन प्लेयर माना जाता था, तो यहाँ पर अभी भी अच्छे फॉर्म फॉर्म में है फ्रेंड्स। यहाँ पर चौदह मैच तेरह इनिंग्स में दो सौ दस रन, नाइनटीन पॉइंट जीरो नाइन इनकी एवरेज। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को मैं जरूर अपनी टीम में लेने वाला हूँ। उसके बाद जलत खान की बात करें तो फ्रेंड्स बॉलर है, अड़तीस मैच में अड़तीस इनिंग्स में एक हज़ार छः run, twenty five point seven nine इनकी एवरेज है। फिर तैंतीस इनिंग्स में उनचालीस विकेट, सेवन पॉइंट फोर टू इनकी एवरेज है, इकॉनमी है फ्रेंड्स यहाँ पर। तो इस प्लेयर को मैं हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में लेने वाला हूँ फ्रेंड्स यहाँ पर। किसको? जलत खान को फ्रेंड्स यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आपको टीम में लेना है। उसके बाद जुनैद खान की बॉलर की बात करें तो बॉलर है फ्रेंड्स यहाँ पर नौ मैच नौ इनिंग्स में आठ विकेट लिए, एट पॉइंट सेवन फोर इनकी इकॉनमी है। तो चाहे तो इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो, नहीं तो अवॉइड कीजिए, लेकिन जुनैद खान को आप ले सकते हो। उसके बाद काशिफ बत्ती की बात करें तो ऑलराउंडर हैं, उनचास मैच में तीस इनिंग्स में दो सौ दस रन है, यहाँ पर नहीं है फ्रेंड्स यहाँ पर, लेकिन उनचास मैच में उनचास इनिंग्स में हर मैच में गेंदबाजी की है, इक्यावन विकेट लिए हैं, सेवन पॉइंट सेवन जीरो इनकी इकॉनमी। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को मैं जरूर अपने टीम में शामिल करूँगा। उसके बाद खुर्रम शहजादे की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर बॉलर हैं, ग्यारह मैच में चार इनिंग्स में सोलह रन बनाए, चार की एवरेज है। और ग्यारह मैच में फ्रेंड्स यहाँ पर ग्यारह इनिंग्स में ग्यारह विकेट लें, एट पॉइंट जीरो फोर इनकी इकॉनमी है। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को जरूर मैं अपने टीम में ले रहा हूँ। उसके बाद उमेद आसिफ की बात करें तो फ्रेंड्स ऑलराउंडर है, एटी नाइन मैच में एटी सेवन इनिंग्स में दो हज़ार चार सौ छियासी रन बनाए, twenty five point six two इनकी एवरेज है। उसके बाद यहाँ पर एटी नाइन मैचेस में थर्टी सिक्स इनिंग्स में नाइन्टी थ्री विकेट्स लिए, सेवन पॉइंट सेवन इनकी इकॉनमी है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस प्लेयर को मैं जरूर अपनी टीम में रखने वाला हूँ, क्योंकि इनकी इकॉनमी देख सकते हो अच्छे हैं और यहाँ पर इनके रन्स भी अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को जरूर टीम में लेना। उसके बाद यासिर शाह की बात करें तो पाकिस्तान टीम के लिए खेल चुके हैं, आपको पता है। एक सौ पच्चीस मैच में चौंसठ इनिंग्स में चार सौ बारह रन, एट पॉइंट नाइन फाइव इनकी इकॉनमी है। लेकिन यहाँ पर बॉलर है फ्रेंड्स, एक सौ पच्चीस मैच में एक सौ तेईस इनिंग्स में एक सौ छः विकेट लिए, सेवन पॉइंट वन फोर इनकी इकॉनमी। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को भी मैं अपनी टीम में शामिल कर रहा हूँ। उसके बाद आ गई फ्रेंड्स नॉर्थन टीम की, तो पहला प्लेयर है सदाब खान, ऑलराउंडर है, तिरपन मैच में बाईस इनिंग्स में दो सौ छब्बीस रन, पंद्रह पॉइंट शून्य से शून्य छः इनकी एवरेज है। और यहाँ पर तिरपन मैच में उनचास इनिंग्स में यहाँ पर अंठावन विकेट लें, सेवन पॉइंट फोर जीरो। तो फ्रेंड्स पाकिस्तान इस टीम की कप्तान भी है, पाकिस्तान टीम के लिए बेहतरीन ऑलराउंडर है। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को मैं हंड्रेड परसेंट टीम में ले रहा हूँ। उसके बाद मोहम्मद नवाज ऑलराउंडर है, चौबीस मैच में नौ इनिंग्स में सत्तर रन, ग्यारह पॉइंट छः छः इनकी एवरेज है। और यहाँ पर चौबीस मैच में चौबीस इनिंग्स में बीस विकेट लें, सेवन पॉइंट जीरो सिक्स इनकी इकॉनमी है। तो फ्रेंड्स चाहे तो इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो, एक्सपीरियंस प्लेयर है, पाकिस्तान के लिए भी खेल चुके हैं इंटरनेशनल टीम के लिए। उसके बाद रोहेल नजीर की बात करें तो पैंतीस मैच में उनतीस इनिंग्स में चार सौ सात रन, सिक्सटीन पॉइंट नाइन फाइव इनकी एवरेज है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप इस प्लेयर को अगर अफगानिस्तान लीग में देखे होंगे तो फ्रेंड्स बहुत बड़े हिटर प्लेयर है फ्रेंड्स, यहाँ पर अटैकिंग मोड में खेलते हैं, तो इस प्लेयर को मैं अपने टीम में ले रहा हूँ। उसके बाद अली इमरान की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर बैट्समैन है, पंद्रह मैच में पंद्रह इनिंग्स में चार सौ सत्ताईस रन, ट्वेंटी एट पॉइंट फोर six इनकी एवरेज है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह मैच में तीन इनिंग्स में दो विकेट, नाइन पॉइंट वन फोर इनके अकाउंट में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं मेंशन कर चुका हूँ ये बैट्समैन है करके, तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को मैं अपने टीम में ले रहा हूँ।
आसिफ अली भी यहाँ पर पाकिस्तान के लिए खेल चुके हैं। तीन सौ चौवालीस रन है फ्रेंड्स, सत्ताईस इनिंग्स में सिक्सटीन पॉइंट थ्री एट इनकी एवरेज है। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को चाहे तो ट्राई कीजिए, नहीं तो अवॉइड कीजिए। हैदर अली की चौदह इनिंग्स में दो सौ छप्पन रन है, sixteen point nineteen point six nine इनकी एवरेज है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर गेंदबाजी नहीं की है। उसके बाद हरीश राव बॉलर है फ्रेंड्स, यहाँ पर इस टीम की मेन बॉलर मेन बॉलर है पाकिस्तान के लिए टीम भी। तेईस मैच तीन इनिंग्स में छः रन तीन की एवरेज है। लेकिन यहाँ पर गेंदबाजी में फ्रेंड्स यहाँ पर तेईस मैच में इक्कीस इनिंग्स में फ्रेंड्स यहाँ पर कितने विकेट्स लिए हैं, अट्ठाईस विकेट्स लिए हैं फ्रेंड्स यहाँ पर। तो इस प्लेयर को जरूर अपने टीम में रहना। एट पॉइंट फोर नाइन इनकी इकॉनमी है, तो इस प्लेयर को मैं जरूर अपनी टीम में ले रहा हूँ। इमाद वसीम को भी मैं अपने टीम में ऐड कर रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि पाकिस्तान के लिए भी मेन ऑलराउंडर हैं। बावन मैच में छत्तीस इनिंग्स में three twenty eight run, तेरह पॉइंट वन टू इनकी एवरेज है। फिर इक्यावन इनिंग्स में इक्यावन विकेट, सिक्स पॉइंट फोर जीरो इनकी इकॉनमी है। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को भी मैं अपने टीम में ले रहा हूँ। मूसा अहमद को भी अपनी टीम में शामिल कर रहा हूँ, क्योंकि उनतीस मैच उनतीस इनिंग्स बत्तीस विकेट, एट पॉइंट सिक्स फोर इनकी इकॉनमी है। उसके बाद नजीर नवाज की बात करें तो ऑलराउंडर है, दस मैच दस इनिंग्स में एक सौ अस्सी रन, बीस की एवरेज है। उसके बाद सलमान इरशाद की बात करें तो ग्यारह मैच ग्यारह इनिंग्स में दो सौ साठ रन बनाए, ट्वेंटी एट पॉइंट एट एट इनकी एवरेज है। गेंदबाजी में नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ पर मेंशन किए हैं, दो विकेट लिए सात इनिंग्स में। तो फ्रेंड्स इस प्लेयर को फिलहाल मैं नहीं ले रहा हूँ। उसके बाद सोहेल अख्तर की बात करें तो फ्रेंड्स इनकी एवरेज अच्छा है, seventy nine match seventy six innings fifteen hundred seventy one run है। उसके बाद गेंदबाजी में नहीं है फ्रेंड्स, तो सोहेल अख्तर को मैं अपने टीम में ले रहा हूँ। तो उसके बाद सोहेल तनवीर को मैं आंख बंद करके अपनी टीम में ले रहा हूँ फ्रेंड्स। चौवन विकेट फिफ्टी सेवन इनिंग्स है और बैटिंग भी थोड़ा कुछ कर लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर वन नाइन्टी सिक्स रन है, सेवन पॉइंट वन एट इनकी इकॉनमी, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन टू इनकी एवरेज। तो इस प्लेयर को मैं ले रहा हूँ। उमर अमीन की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर नौ इनिंग्स में यहाँ पर एक सौ बयालीस रन बनाए, फिफ्टीन पॉइंट सेवन सेवन इनके एवरेज है। उसके बाद यहाँ पर सिक्सटीन मैच सिक्सटीन इनिंग्स में four hundred sixty three inning four hundred sixty three run है, ट्वेंटी एट पॉइंट नाइन थ्री इनके एवरेज। तो फ्रेंड्स जीशान मलिक को भी अपनी टीम में मैं शामिल कर रहा हूँ। अब आगे फ्रेंड्स यहाँ पर दोनों टीम के बीच हेड टू हेड, तो अब देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर जो पहला मैच था नॉर्थन ने बलोचिस्तान को उनचालीस रन से हराया था। अब देख सकते हो फ्रेंड्स नॉर्थन टीम ने बीस ओवर में एक सौ निन्यानवे रन बनाए, दो सौ रन की टारगेट थी बलोचिस्तान ने वन सिक्सटी रन बनाए, एट विकेट लॉस हो गए। तो यहाँ पर बलोचिस्तान को यहाँ पर नॉर्थन टीम ने उनचालीस रन से हरा दिया। अगर सेकंड मैच की भी बात करें तो नॉर्थन टीम ने जीत गया बलोचिस्तान से उनचालीस रन से फ्रेंड्स यहाँ पर नहीं, उनचालीस रन से नहीं जीते फ्रेंड्स यहाँ पर सात विकेट से जीते। तो यहाँ पर मैं मेंशन करना भूल गया। तो यहाँ पर बलोचिस्तान ने यहाँ पर बीस ओवर में एक सौ छप्पन रन बनाए, छः विकेट लॉस हो गए। तो नॉर्थन टीम ने यहाँ पर 17.5 ओवर्स में चेज करके थ्री विकेट्स लॉस हुआ और इस टारगेट को चेज करके सात विकेट से जीत गया फ्रेंड्स यहाँ पर सात विकेट से। तो यहाँ पर मैं टाइपिंग करना भूल गया था फ्रेंड्स। यहाँ पर थर्ड मैच की बात करें तो फ्रेंड्स ये भी मैच यहाँ पर बलोचिस्तान ने जीत लिया। बीस मैच बीस ओवर में एक सौ वन सिक्सटी सेवन रन बनाए, पाँच विकेट लॉस हुआ। तो यहाँ पर एक सौ पंद्रह रन बनाए फ्रेंड्स, ऑल आउट हो गए थे यहाँ पर और बावन रन से इस मैच को जीत लिया। उसके बाद फोर्थ मैच की भी बात करें तो यहाँ पर बलोचिस्तान ने सात विकेट से जीत लिया। यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर फोर्थ मैच में वन फिफ्टी फाइव रन बनाए थे फ्रेंड्स यहाँ पर।
बलूचिस्तान ने 20 ओवर में 8 विकेट लॉस हो गए, तो इस टारगेट इस टारगेट को तीन ओवर रहते ही सात विकेट से जीत लिया नॉर्थन टीम ने। तो फ्रेंड्स चार बार हेड टू हेड हुआ तो चारों बार यहाँ पर नॉर्थन टीम ने जीत गया। तो फ्रेंड्स ये टीम हंड्रेड परसेंट जीतने की चांसेस हाई है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखा जाए तो मैंने सारा इन्फॉर्मेशन आपको मैंने स्टेप बाय स्टेप सारा इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दिया। अब आपको मैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ फ्रेंड्स, वो है मेरा टेलीग्राम चैनल। तो फ्रेंड्स टेलीग्राम चैनल पर आप देख सकते हो मैं टॉप सेवन प्लेयर्स को मैं देता हूँ मेगा ग्रैंड लीग के लिए। तो फ्रेंड्स आपको देख देख सकते हो यहाँ पर टॉप ग्रैंड लीग फिक्स करके देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सारा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, उसके बाद दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन, उसके बाद लाइनअप अनाउंस, सारा इन्फॉर्मेशन, एक फाइनल टीम आपको सारा information grand league valuable player यहीं पर मिलने वाला है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में फ्रेंड्स, अगर लिंक ओपन नहीं होता है तो फ्रेंड्स आपको क्रिकेट विद शत्रुघ्न चौबे सर्च करना, सर्च करते मेरा चैनल हो जाएगी, आप वहाँ जाकर ज्वाइन कर लेना। तो फ्रेंड्स यह इन्फॉर्मेशन। अगर फाइनल टीम की बात करें तो फ्रेंड्स इस प्रकार होने वाला है। थोड़ा नेटवर्क स्लो है फ्रेंड्स, वेट कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स अभी भी यहाँ पर एक घंटा बाकी है फ्रेंड्स यहाँ पर मैच स्टार्ट होने में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो रोहिल नजीर को मैंने विकेट कीपिंग ली है। बैट्समैन में अमीन, हरीश सोहेल, अबीद अली, इमामुल हक है। यहाँ पर ऑलराउंडर में इमाद वसीम, सदाब सदाब खान, मोहम्मद नवाज हैं। यहाँ पर गेंदबाजी में यसीर शाह, हरीश रऊफ और जुनैद खान है फ्रेंड्स यहाँ पर। और कैप्टन और वाइस कैप्टन में सदाब खान और हरीश रऊफ को मैंने पिक किया। आप चाहे तो इमामुल हक, रोहिल नजीर को भी आप ट्राई कर सकते हो, यहाँ पर इमाद वसीम को भी। तो फ्रेंड्स ये है मेरा फाइनल टीम नहीं है, ये मेरा फाइनल टीम नहीं है फ्रेंड्स, आपको फाइनल टीम मैं यहीं पर दूंगा टेलीग्राम पे। तो फ्रेंड्स 650 सब्सक्राइबर्स है मेरे टेलीग्राम पे, आप जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, बहुत जल्दी सब्सक्राइबर हज़ार होने वाला है। तो फ्रेंड्स सारा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं टेलीग्राम पे दूंगा, तो जल्दी ज्वाइन कर लीजिए। तो फ्रेंड्स यही है पूरी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कॉमेंट और सब्सक्राइब करके जरूर जाना फ्रेंड्स। Thank you.